जय हिंद, नमस्कार मेरे शेर सैन्य लाड और लाडलियों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel commando academy. दोस्तों आज का वीडियो स्पेशली बहुत सारे बच्चों के क्वेश्चन रहते हैं CRPF को लेकर। SSC GD में आपको काफी ऑप्शन मिल जाते हैं, उनमें से एक फोर्स है CRPF, जिसमें मैंने भी अपनी सेवाएं दी है 2023। इसमें आपको लगभग 8 से 9 ऑप्शन मिल जाते हैं, उनमें से एक जो सबसे बड़ी वैकेंसी जिसमें आती है वो बल है CRPF. ठीक है, CRPF को लेकर बहुत सारे बच्चों को भ्रम होते हैं कि इसमें बहुत हार्ड ड्यूटी होती है, ये मतलब सही नौकरी नहीं होती है। बहुत सारे लोगों का सिर्फ एक ही चीज होती है कि सीआईएसएफ सबसे बेस्ट है, उसके बाद में एसएसबी। ऐसा नहीं। तो CRPF किस प्रकार की ड्यूटियां करती है, क्या CRPF के फायदे हैं और क्या नुकसान है, मैं आपको बताता हूं, क्योंकि CRPF में मैंने खुद ने ड्यूटी की है तो मेरे को पूरा भली भांति पता है कि CRPF किस प्रकार से ड्यूटी करती है। पहली बात तो CRPF central reserve police force, reserve में रहती नहीं है लेकिन नाम है रिजर्व पुलिस फोर्स। ठीक है, CRPF सब भारत की आंतरिक सुरक्षा देखती है। क्या देखती है? आंतरिक सुरक्षा देखती है। ठीक है, यानी देश में अंदरूनी रूप से कुछ भी होगा उसकी सुरक्षा कौन देखती है? CRPF देखती है। आप कश्मीर में भी CRPF को देखोगे, छत्तीसगढ़ में भी CRPF को देखोगे, नक्सलियों से मुठभेड़ भी CRPF ही सबसे ज्यादा करती है, क्योंकि ये देश की आंतरिक सुरक्षा देखती है। इसके साथ इलेक्शन ड्यूटी में आप इसको देखोगे, ठीक है, तो आंतरिक सुरक्षा देखती है। अब CRPF में ज्वाइन करने के फायदे क्या है, पहले तो मैं आपको बता देता हूं ये ड्यूटी कैसी कैसी करती है, फिर ज्वाइन करने के फायदे। देखो, एक तो इलेक्शन ड्यूटी जब भी होगी ना, वो कौन करेगी? इलेक्शन ड्यूटी CRPF करती है। ठीक है, नक्सलवादियों से लड़ाई, नक्सलवादियों से जो पंगे लेती है कौन लेती है? CRPF लेती है। कश्मीर में आतंकवादियों के खिलाफ, ठीक है, जो इलेक्शन होगा या नक्सलवाद होगा या ये या जो दंगे होते हैं, बड़े बड़े जो दंगे होते हैं, जैसे दिल्ली में आपने देखा होगा CRPF के जवानों को, या कोई प्रॉब्लम हो जाती है जिसमें CRPF जैसे कोई भूकंप आ जाता है, वहां रैपिड एक्शन फोर्स इनकी कार करती है, आरएफ, वो भी CRPF की आरएफ, रैपिड एक्शन फोर्स। ठीक है, एनडीआरएफ में भी ये ड्यूटियां करती है, एनडीआरएफ में भी। ठीक है, इसके अलावा इससे एनएसजी, एनएसजी में भी जा, जाते हैं लोग, एसपीजी में भी ड्यूटी करती है, ठीक है, स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप में भी। उसके अलावा कोबरा जो स्पेशली गठित किया गया है नक्सलियों के लिए, कोबरा में भी इसके जवान आते हैं। उसके अलावा अदर जो पुलिस फोर्सेज की भी कई कमांडो होती है उनके साथ भी ड्यूटी करती है, जैसे जीएच कमांडो, ग्रेहाउंड्स कमांडो है। कश्मीर में ये राष्ट्रीय राइफल आरआर के साथ में काम करती है, Army के साथ में भी। ठीक है, एनएसजी हो गई, एसपीजी हो गई, हाँ, CRPF से सीआईडी में भी जाते हैं कुछ लोग, सीबीआई में भी कुछ साल के लिए जाते हैं। ठीक है, और वीआईपी प्रोटेक्शन भी देखती है, वीआईपी और वीवीआईपी दोनों का प्रोटेक्शन भी देखती है। इसके अलावा जो बड़े बड़े मंदिर होते हैं, जैसे वैष्णो माता मंदिर भी CRPF ही कवर करती है, ठीक है। वैष्णो माता का अगर आप मंदिर देखोगे जम्मू में कटरा वैष्णो माता मंदिर, वहां पे भी मिल जाएगी। अमरनाथ यात्रा भी CRPF कराती है, मतलब वहां पे प्रोटेक्शन सबसे ज्यादा CRPF का लगता है। और भी कई प्रकार की ड्यूटियां हैं जो CRPF के जवान करते हैं, ठीक है। देश के हम हैं रक्षक, जान भी देंगे बेशक, ये CRPF का जब हम ट्रेनिंग करते थे तो पहले जो ट्रेनिंग गीत होता था शौर्य का, वो था देश के हम हैं रक्षक, जान भी दे सक, जान भी देंगे बेशक, देश की रक्षा में वीर जियाले हम हैं, शस्त्र संभाले हम हैं, देश की रक्षा में। ऐसे करके काफी बड़ा ये गीत है वीर रस का, ठीक है। कई प्रकार की ड्यूटियां करती है। तो सबसे ज्यादा फायदा क्या होता है CRPF में अगर आप ज्वाइन करते हैं, आपको पूरे देश में भ्रमण करने को मिल जाता है। और आपको इतनी प्रकार की, अब मान लीजिए कई बच्चे होते हैं जिनको एनएसजी में जाने का सपना होता है, आप CRPF के माध्यम से जा सकते हैं। आपको कोबरा कमांडो बनना है, आप CRPF के माध्यम से। आपको आरएफ में जाना है जो ब्लू कलर की टी शर्ट पहनते हैं, आप CRPF में जाए। आपको एनडीआरएफ में जाना है, आप CRPF की मदद से जा सकते हैं। आपको एसपीजी में जाना है, आप CRPF में ज्वाइन करके बाद में एसपीजी में जा सकते हैं। तो एक तो कई सारी कमांडो फोर्सेस में आप जा सकते हैं CRPF. दूसरा कि जैसे इलेक्शन ड्यूटी हो गई, ये बहुत अच्छी ड्यूटी होती है जिसमें आपको देश का भ्रमण भी हो जाता है, बहुत अच्छा मतलब आपको महसूस ही होता है। इलेक्शन ड्यूटी होगी, कोबरा कमांडो जो नक्सलवादियों से लड़ते हैं, देश की सेवा का भी आपको यहाँ खूब मौका मिल जाता है। तो ये सबसे खास बात देखी जाए CRPF की तो ये होती है कि अलग अलग भिन्न भिन्न प्रकार की ड्यूटी करती है, तो आपको पूरी लाइफ में अलग अलग प्रकार की ड्यूटियां मिलेगी, बहुत अच्छे अवसर मिलेंगे। कई बार हार्ड मुश्किल समय मिलेगा, लेकिन कई बार बहुत आसान समय मिलेगा। ऐसा नहीं कि हमेशा एक जैसा ही रहेगा, नहीं, कई बार आपको कुछ मुश्किल हालातों में भी काम करना पड़ता है और कई बार बहुत आसान ड्यूटी भी होती है। जैसे शहरों में भी, दिल्ली में आपकी कई बार ड्यूटी लग जाती है, अजमेर, जयपुर, बहुत बड़ी बड़ी मेगा सिटियों में भी रहती है, वीआईपी प्रोटेक्शन में भी आप रहते हैं, तो अलग अलग प्रकार की ड्यूटियां भी आपको इसमें मिल जाती है। तो वेराइटी बहुत है। दूसरी बात कि जब आप मुश्किल एरिया में काम करते हैं तो पेमेंट अच्छा मिलता है, ठीक है। जैसे आप कोबरा में हैं या कश्मीर में हैं तो आपको लगभग सत्रह हजार पाँच सौ के तीन सौ के अलावा ये अलाउंस मिल जाता है, और भी कुछ यहाँ पर डीए ये मिलकर आपको लगभग बीस हजार के आसपास टोटल अलाउंस अलाउंस मिल जाता है। तो आपकी जो पेमेंट है वो लगभग दुगनी के आसपास चली जाती है सारे अलाउंस मिला के, ठीक है। तो एक तो पेमेंट बहुत अच्छी मिलती है, पेमेंट CRPF सबसे ज्यादा अगर कोई पेमेंट अच्छी लेता है तो CRPF का जवान लेता है, क्योंकि बहुत अच्छे रिस्क अलाउंस मिलते हैं और अलग अलग प्रकार की ड्यूटी करने के आपको अवसर मिल जाते हैं, जिसका जो पसंद है वो उसमें जा सकता है। इसमें सबसे जो नकारात्मक चीज या जो बोलते हैं कि भाई हार्ड क्यों है, उसके पीछे जो रीजन है ना, ये दो रीजन है, नक्सलवादी और आतंकवादी।
क्योंकि आपने देखा होगा छत्तीसगढ़, उड़ीसा, झारखंड या जहां पे भी नक्सलाइट एरिया है, उन सब जगह CRPF ही ड्यूटी करती है। सबसे ज़्यादा रिस्क कौन उठाती है यहाँ पर? CRPF ही उठाती है। तो इसलिए यहाँ पर जो भी जवान ड्यूटी करते हैं उन पे हमेशा रिस्क बहुत रहता है, क्योंकि यहाँ कई बार बंकर के बंकर उठ जाते हैं। सबसे ज़्यादा रिस्क वाली फोर्स भी इसको आप बोल सकते हैं, और सबसे ज़्यादा पैरामिलिट्री में अगर देखा जाए तो सबसे ज़्यादा शहीद वाली फौज भी इसको बोल सकते हैं। देश के लिए सबसे ज़्यादा आहुतियाँ देने वाली फौज भी CRPF ही है पैरामिलिट्री में अगर हम बात करें तो, ठीक है ना। तो इसमें रिस्क थोड़ा सा होता है इसकी वजह से। दूसरा, आतंकवादी कश्मीर में भी आरआर के साथ में अगर कोई फोर्स काम करती है तो वो है CRPF. BSF भी लगती है लेकिन इतना नहीं जितनी CRPF लगती है। तो यहाँ पर भी थोड़ा से हालात माड़े रहते हैं, थोड़े से मुश्किल समय रहता है, थोड़ा हार्ड रहता है नेचर की वजह से भी, और साथ में आपको आतंकवादियों से लोहा भी लेना होता है, तो नुकसान भी यहाँ कई बार होता है। CRPF के जवानों का अपने पुलवामा देखा ही था, इतना बड़ा बड़ा अटैक भी CRPF पे होता है। एक बार छत्तीसगढ़ में पूरी पूरी कंपनी को मतलब ख़त्म कर दिया गया था, शहीद कर दिया गया था। तो इस प्रकार के इंसिडेंट भी होते हैं, इसमें भी कोई संदेह नहीं, इसको भी नहीं नकार सकते कि भाई कुछ होता ही नहीं, ठीक है। हार्ड ड्यूटी है, लेकिन बाकी ओवरऑल बाकी जो भी ये ड्यूटियाँ हैं, चाहे जब दंगों में एक सौ चौवालीस की लगती है, आरएफ में जाते हैं, एनडीआरएफ में जाते हैं, एसपीजी में जाते हैं, एनएससी में जाते हैं, कोबरा में जाते हैं, इलेक्शन में जब आप ड्यूटी करते हैं, उसके अलावा जब आप किसी मंदिरों के प्रोटेक्शन में रहते हैं, प्रोफेसर वीआईपी प्रोटेक्शन में रहते हैं, तो ये ड्यूटियाँ बहुत आसान है, ठीक है ना। इसकी वजह से, क्योंकि बाकी फोर्स में इतना रिस्क नहीं है जितना CRPF में इन दो जगहों में है, ठीक है ना, बाकी में इतना रिस्क नहीं है। तो इसका मतलब ओवरऑल अगर देखा जाए तो ऐसा नहीं है कि बहुत मतलब हार्ड ड्यूटी है, ड्यूटी हार्ड नहीं है। यहाँ दो जगह जब भी आप छत्तीसगढ़ उड़ीसा में यहाँ थोड़ा सा हल्का रिस्क रहता है, और कश्मीर में भी थोड़ा रिस्क रहता है, लेकिन Army के जवान भी तो रहते ही है ना वहाँ, तो रिस्क का आएगा। अगर आप फौजी है तो फिर रिस्क का सांसें तो ऊपर वाले ने दे रखी है, जितनी चलनी है उतनी चलनी, नहीं तो रिस्क तो बाइक पे चलते इंसान भी खत्म हो जाएगा, तो वो कोई बड़ी बात नहीं, रिस्क तो आपके हर कदम पर है। उसके अलावा ड्यूटी सबसे ज़बरदस्त CRPF में सबसे शानदार ड्यूटी होती है, सबसे शानदार फौज है, बिल्कुल एक नंबर फौज है। छुट्टियां भी आपको लगभग पिचहत्तर दिन के साल में छुट्टी मिल जाती है, ठीक है। इसमें साठ दिन ईएल है और पंद्रह दिन सीएल, कुल मिलाकर अगर हम देखें तो लगभग हमको मतलब अस्सी से पिचासी छुट्टी आपको CRPF से मिल जाती है लाड, ठीक है, संडे वनडे मिला के। तो बहुत ज़बरदस्त जॉब है, कोई बहुत बड़ा रिस्क वाला बात नहीं। Army तो मान लो जहाँ आतंकवादियों के खिलाफ लड़ती है, या पाकिस्तान और भी कई देशों के खिलाफ लड़ती है, तो रिस्क तो हर एक फौजी के साथ में जुड़ा हुआ ही है, बाकी और कोई तकलीफ ही नहीं है बिल्कुल। बाकी एक नंबर जॉब है CRPF. जय हिंद, जय भारत।